अगर आप उस इंसान को ढूल रहे हैं जो तुम्हारी जिन्दगी बदल सकते हैं तो एक बार आइने में देख लीजिए खुद से ज्यादा हमें कोई नहीं बदल सकता अपनी तारीफ खुद कर लिया करो क्योंकि बुराई करने के लिए तो पूरी दुनिया मौजूद है क्रोध एक ऐसा तेजाब है जो जिस चीज पर भी डाला जाता है उससे ज्यादा उस पात्र को नुकसान पहुँचाता है जिसमें वह रखा जाता है बहुत मुस्किल नहीं है जिन्दगी की सच्चाई समझना जिस तराजू में दूसरों को तौलते हो कभी उस पर खुद बै जिम्मेदारियां इंसान को वक्त से पहले बड़ा बना देती है समय वह है जिसे हम सबसे जादा चाहते हैं पर जिसे हम सबसे गलत तरीके से उपयोग भी करते हैं त्याग के बिना कुछ भी आना संभव नहीं है एक सांस लेने के लिए पहली सांस छोड़नी पड़ती है प इंहें पहत्र होता है जनका दिल साफ होता है दुनिया गलत साबित उन्ही को ही करने में लग जाती है जीवन में सबसे अच्छा सबक आप यह सीख सकते हैं कि कैसे सांत रहना है यदि आप अपने सपने को पाने की हिम्मत रखते हैं तो आपका हर सपना सच हो सकता है, समस्याएं देखकर जीवन में कभी हार मत मानू, क्या पता इसी समस्या के अंदर तुम्हारी एक बड़ी सुरुवात छुपी हो, अगर कश्ट बड़ा है तो काम्याभी भी बड़ी ही मिलेगी, भीतर छमा हो तो छमा निकलेगी, भीतर क्रो दूसरे को दोसी मत ठहराना, आसा और विश्वास कभी गलत नहीं होते, बस ये हम पर निर्वर करता है, कि हमने किस से आसा और किस पर विश्वास करना है, विचारों की खूबसूरती कहीं से भी मिले चुरा लो, क्योंकि चेहरे की खूबसूरती तु उम्र के साथ बदल ज रहती है, जब हम कोई भी कारिये भगवान की याद में रहकर करते हैं, तो उसमें भगवान की सक्तियां हमारी मदद करती है, और हमारी सफलता निश्चित हो जाती है, अपनी परिस्थिती परमात्मा को सौब दीजिए, क्योंकि जितना आप जीबन भर में कर सकते हैं, उसस उनकी जिन्दगी में मुसीबत डालते हैं, अगर आप हार रहे होना, तो बहुत बड़ा ये संकेत है, आप भगवान के उन खास इंसानों में से एक हो, जिन्हें वो आगे पहुचाना चाहते हैं, दुनिया में कुछ ऐसे इंसान होते हैं, जिन्हें आप कितना भी प्यार, मान समान दो, फिर भी वो आपको धोखा ये देते हैं, क्योंकि आप लोगों की फितरत कभी नहीं बदल सकते, पतनी पसंद से मिल सकती हैं, मगर माबाप पुन्य से मिलते हैं, उनकी परवाह मत करो, जिनका विश्वास वक्त के साथ बदल जाए, परवाह सदा उनकी करो, ज इनका विश्वास आप पर तब भी बना रहे हैं जब आपका वक्त बदल जाए। रिष्ते चाहे जूबी हो, मजबूर नहीं, मजबूत होना चाहिए। जीवन में धैरिये, अतियंत महत पुर्ण है, क्योंकि यह बात हमेशा याद रखिये। बुंद बुंद पानी से ही घरा भरता है, मन की सच्चाई और अच्छाई कभी व्यर्थ नहीं जाती, ये वो पूजा है जिसकी खोज इस्वर खुद करते हैं। सुख हमारे एहंकार की परिक्षा लेता है, जबकि दुख हमारे धैरिये की, दोनों परिक्षाओं में उत्तिर्ण होकर ही हमारा जीवन सफल होता है। प्यार और सम्मान दो ऐसे उपहार हैं, अगर सभी को देने लग जाओ, तो बेजुबान भी छुप जाते हैं। जिस दिन तुमें अपना मुल्य पता लग गया, उस दिन के बाद तुम किसी की द्वारा की गई निंदा या परसंसा से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, संपुर्ण संसार में दुख से बढ़ा कोई मित्र नहीं, क्योंकि दुख ही है जो इंसान को इस्वर की याद दिलाता ह अच्छे व्यक्ति को समझने के लिए अच्छा हिर्दय चाहिए, ना कि अच्छा दिमाग क्योंकि दिमाग हमेशा तर्क करेगा और हिर्दय हमेशा प्रेम भाव देखेगा, सत्ते केबल उन लोगों के लिए कड़वा होता है, जो लोग जूट बोलने के आदी हो चुके है हर अनुभव कुछ ना कुछ सिखाता है, इसलिए हर अनुभव महतपुर्ण है, हम अपनी गलतियों से भी सीख सकते हैं, पेट में गया हुआ विस, केबल एक मनुस्य को मारता है, परन्तु कान में गया हुआ विस कई संबंधों को मार देता है, सिरकृष्ण कहते हैं, हर कि इंसान का बैक्दित्वत तब निखरकर आता है, जब उपनों से ठोकर खाता है, अगर कोई तुमसे कुछ माँगे तो तुम उसे दे देना, क्योंकि भगवान ने आपको देने वालों में रखा है, मांगने वालों में नहीं, परेशानी में अगर कोई सलाह मांगे, तो सला के साथ साथ भी देना चाहिए क्योंकि सलाह गलत हो सकती है परन्तु साथ गलत कभी नहीं होता अगर जिंदगी में सुकून चाहते हो तो लोगों की बातों को दिल से लगाना चोड़ दू क्योंकि जिंदगी आगे बढ़ने का नाम है रुकने का नहीं जो वेक्ती सकती ना हो पेड को पानी देकर हर्याली की उम्मीद करना बेकार है। दुनिया में सबसे आसान काम है विश्वास खोना पर सबसे कठिन काम है विश्वास को पाना। उससे भी कठिन काम है विश्वास को बनाए रखना। अभिमान तब आता है। जब हमें लगता है कि हमने कुछ किया है और सम्मान तब मिलता है जब दुनिया को लगता है कि आपने कुछ किया है जब लोग आपकी तारीफ करे तो उसमें जूट खोजिए अगर आलोज ना करे तो उसमें सच की तलास कीजिए करोध आने पर चिलनाने के लिए ताकत नहीं चाहिए लेकिन क्रोह दाने पर चुप रहने के लिए बहुत ताकत चाहिए होती है अपने जीवन में अलोज नाव और परसंसा दोनों को स्विकार कीची क्योंकि एक फूल भी भेतरी नधंग से उगता है जब उसे पारीस और धूप दोनों मिलते हैं अगर किसी को कुछ देना है तो उसे अच्छा वक्त दो क्योंकि आप हर जीच वापस ले सकते हैं मगर किसी को दिया हुआ अच्छा वक्त वापस नहीं ले सकते हैं अच्छे लोगों की भगवान बहुत परिक्षा लेता है परंतु साथ नहीं छोड़ता और बुरे लोगों को भगबान बहुत कुछ देता है परंतु साथ नहीं देता खुसी के लिए काम करोगे तो खुसी नहीं मिलेगी लेकिन खुस होकर काम करोगे तो खुसी और सफलता दोनों प्राप्त होंगे जब इंसान की जवरत बदल जाती है तब इंसान के बात करने का तरीका भी बदल जाता है इंसान एक दुकान है और जुवान उसका ताला ताला खुलता है तब मालूम होता है कि दुकान सोनी की है या कोईली की जब धन कमाते हैं तो घर में चीजें आती है लेकिन जब किसी की आप दुआ कमाते हैं तो धन के साथ खोसी, सेहत और प्यार भी आता है किसी भी वेक्ति की सेहन सिलता एक खीचे वे धागी की तरह होती है सीमा से अधिक खीचे जाने पर उसका तूटना तै है जिसकी फितरत हमेशा बदलने वाली हो वह कभी भी किसी का नहीं हो सकता चाहे वह समय हो या इंसान जिंदिगी में अगर खुस रहना है तो इन छे बातों को अपनाना जरूरी है पहला सुनना सीखो खर्च करने से पहले कमाना सीखो लिखने से पहले समझना सीखो हार मानने से पहले कोशिस करना सीखो, रिस्ता बनाने से पहले निभाना सीखो, अगर आप जितना कम बोलेंगे उतने ही आपके सब्ध कीमती होते जाएंगे। भाबनाओं को समझने के लिए होता है अगर आपका कोई सत्रू नहीं है तो इसका मतलब ये है कि आप उन जगहों पर भी खामोस थे जहां बोलना बहुत जरूरी था जीवन में आगे बढ़ना है तो बहरा हो जाओ क्योंकि अधिकतर लोगों की बाते मनुबल गिराने वाली होती है बोलने से पहले सोच लो क्योंकि बोलने के बाद सोचा नहीं पस्ताया जाता है आगे बढ़ने वाला वैक्ती कभी भी किसी को बाधा नहीं पहुँचाता और दूसरों को बाधा पहुचाने वाला वैक्ती कभी भी आगे नहीं बढ़ सकता इस्वर के प्रेम में जो रोने का आनंद है वह संसार के माया में हसने का भी नहीं है मनुस्य घर बदलता है, कपड़े बदलता है, रिस्ते बदलता है, मित्र बदलता है, प्यार बदलता है फिर भी दुखी क्यों रहता है? क्योंकि वह स्वैम को नहीं बदलता सस्त्र केबल सरीर को गायल कर सकते हैं, किन्तु सब्द आत्मा को भी गायल कर देते हैं जिंदगी में हैरानी भी होती है और बहुत परिशानी भी होती है सब कुछ अच्छा होता है जब उपर बाले की महरवानी होती है तो मत सोच की तेरा सपना क्यों पूरा नहीं होता हिम्मत वालों का इरादा कभी अधूरा नहीं होता जिस इंसान के कर्म अच्छे होते हैं उसके जीवन में कभी अंधेरा नहीं होता अगर आप जीवन में खुस रहना चाहते हैं तो दूसरों की बातों को दिल से लगाना छोड़ दीजिए सचे किस्से सराब खानों में सुनाये जाते हैं जहां हाथों में जाम लिये होते हैं जूटे किस्से अदालत में सुनाये जाते हैं जहां हाथों में गीता होते हैं भगवान से ना डरो तो चलेगा, लेकिन कर्म से डरना जरूरी है, क्योंकि कर्मों का फल तो भगवान को भी भोगना पड़ता है. ये रोटी भी सस्ती नहीं है, कोई इसे कमाने को दोड रहा है, तो कोई इसे पचाने को, अगर दिसा दिखाने वाला सही हो, तो दीपक का प्रकास भी सुरी का कार ये करता है. बुराईयों से दूर रहने के लिए अच्छाई का विकास कीजिए, और अपने मन को अच्छे विचारों से भर लीजिए. लोग जैसे हैं, उन्हें उसी रूप में पसंद करने और स्विकार करने की कोशिस कीजिए, ना कि अपेक्छा या कामनाई कीजिए, वो ऐसा हो जाए तो मिर्त्य हो गई, और प्रान के रहते एक्छाए चले जाए तो मुक्ती, धरिया बनकर किसी को डुबाने से अच्छा है कि जरिया बनकर किसी को बचाया जाए, लोग आपको जरा सी बात पर छोड़ देते हैं, और स्रीक किर्सन जरा सी प्रार्थना से आपका हाथ उनकी बातों के तरफ जरासा भी ध्यान मत दीजिए जो आपके पीट पीछे आपकी चुगली करते हैं इसका सीधा सा अर्थ है कि आप उनसे दो कदम आगे हैं उपबास हमेशा अन्न का ही क्यों लोब लालच चुगली काम क्रोध और गंदे विचारों का भी तो होना चाहिए स्वार्थ तो मनुस्य के भेवार में सामिल है बारिस रुक जाने के बाद छाता भी उसे बुझा लगने लगता है भरुसे में साब धानी भी आवस्यक है क्योंकि कभी कभी खुद के दांत जीब को ही काट लेते हैं अर्जुन ने दस लाक सैनिकों को त्याग करके स्रिकृ विष्ण को चुना ये विश्वास का सबसे उत्तम उधारन है अकेले चलने वाले लोग घमंडी नहीं होते वो दरसल हर काम में अकेले ही काफी होते हैं आप किस समय सही थे इसे कोई याद नहीं रखता लेकिन आप कब गलत थे इसे सभी याद रखते हैं इंसान को खुद क की नजर में सही होना चाहिए दुनिया तो भगवान से भी दुखी है उस इंसान से कभी जूट मत बोलिए जिसे आपके जूट पर भी विश्वास हो संसार में केबल मनुष्य ही एक मातर ऐसा प्रानी है जिसका जहर उसके दांतों में नहीं उसकी बातों में है संभाल कर र ज़्याद हमें कोई नहीं बदल सकता जो लोग आपके बारे में सोचते हैं वो महत्वपुर्ण नहीं है जो आप अपने बारे में सोचते हैं वो महत्वपुर्ण है जब तुम्हें लगे कि तुम्हारा कोई नहीं है तो आस्मान की तरफ देखना वहां वो है जो हमेशा से त जलत अनुमान मत लगाया करो क्योंकि आप नहीं जानते उनकी जिंदगी में कितनी उलज़ने हैं जैसे जैसे आयो बढ़ती है तुम्हें ये एहसास होने लगता है कि तुमने उन लोगों को महत्व दिया जिनका तुमारे जीवन में कोई योगदान था ही नहीं एक दिन तु निस्वार्थ का पता उससे दूरियां बढ़ने पर चलता है छोटे वैक्ती की उँशी अवाज सचे वैक्ती को चुप करती है लेकिन सचे वैक्ती का मौन जूटे वैक्ती की जड़ें हिला देता है जब लोग पूछते हैं कि आप क्या काम करते हैं, तो असल में वो हिसाब लगाते हैं कि आपको कितनी इज़द देनी हैं, आपका खुश रहना ही आपके दुस्मनों के लिए सबसे बड़ी सजा है, दो ऐसी चीजे हैं जिनको देने से किसी को कुछ नहीं जाता, एक दुआ औ एक कड़वा सच, जब इंसान आपसे प्यार करता है, तो आपकी बुराई भूल जाता है, और आपसे नफरत करता है, तो आपकी अच्छाई भूल जाता है, किसी भी वैक्ति से अत्यधिक लगाओ हानिकारक है, क्योंकि लगाओ उमीद के और ले जाता है, और उमीद गुजार देते हैं लोग और सीखते क्या है एक दूसरे को नीचा दिखाना स्रीकृष्ण कहते हैं अपनी पीड़ा के लिए संसार को दोस मत दीजिए अपने मन को समझाओ तुम्हारे मन का फरीबरतन ही तुम्हारे दुखाओं का अंत है कुछ नया सीखने के लिए ये स्वि आज नहीं तो कल मिलेगा अगर जीओगी जिन्दगी सच्चाई से तो सुकून हर पल मिलेगा जीबन में रिष्टों की असलियत और एहमियत इस बात से तैक की जाती है कि वह आपकी मसहूरी और आपकी बदनामी या आपकी काम्याबी या नाकाम्याबी से बदलती नहीं है अगर आपका कोई रिष्टा वाकई में सच्चा है तो हलात बिगरने पर या समय कठिन आने पर भी आपका रिष्टा नहीं बिगरता गमंड और पेट जब ये दोनों बढ़ते हैं तब इंसान चाहकर भी किसी को गले नहीं लगा सकता कोई भी इंसान अपनी जुवान और अच्छे करमों से पहचाना जाता है क्योंकि अच्छी बाते तो दिवारों पर भी बहुत लिखी होती है समय जब पलटता है तो सब पलट कर रख देता है इसलिए अच्छे दिनों में एहंकार ना करो क्योंकि खराब समय आने में वक्त नहीं लगता सब का वक्त कभी न कभी जरूर बदलता है जवरत है तो सिर्फ हमें वक्त के साथ चलने की जनम के समय नाम नहीं होता बस कर्म अच्छे करें किसी का जीवन बदलेगा किसी का दिल बदलेगा तो किसी के दिन बदलेंगे आर्थिक स्थिती कितनी भी अच्छी क्यों न हो लेकिन जीवन का आनंद लेने के लिए मानसिक स्थिती अच्छा होना आवस्यक है अगर तुम्हें अपने जीवन के सारे पर्षनों के उत्तर चाहिए, तो ये सभी पर्षन तुम सिर्फ स्वयम से करो, संबंध कभी मीठी आवाज या सुन्दर चेहरे से नई टिकते, वो टिकते हैं सुन्दर हिरदय और कभी ना तूटने वाले विजवास से, अगर कोई काम करने लायक है तो उसे मन से करो, उसमें आपको सफलता प्राप्त होगी, आप अपने विचारों को बदलिए, निश्चित प्रॉप से ये विचार आपके जीवन को बदल देगे, एक बात याद रखिए, कि सुयम के अलाबा किसी की सरन में मत जाओ, देखते समय सिर्फ बात सुरू वही करता है जो बेहत प्रेम करता है, रिस्ते निवाने के लिए बुद्धी नहीं, दिल की सुध्धी होनी चाहिए, सत्य कहो स्पस्ट कहो, समुक कहो, जो अपना होगा वह समझेगा, जो पराया होगा वह छूटेगा, किसी की भूल पर नराज होने से पहले अ परोसा करते हैं, वो किस्मत की बात कभी नहीं करते, जिस वैक्ती को अपने रिस्तों की कदर नहीं है, उसके साथ खड़े होने से अच्छा, अकेले खड़े रहना है, वह अभिमान नहीं, स्वाभिमान है, मेरी गल्तियां मुझसे कहो, ना कि दूसरों से, क्योंकि सुधार परना मुझे है, उनको नहीं, सुख और दुख में कोई ज़्यादा भेद नहीं है, जिसे मन स्विकार करे वह सुख, और जिसे अस्विकार करे वह दुख, सारा खेल हमारे सुखिर्ती और असुखिर्ती का ही है, जीवन उन लोगों के लिए सर्फ स्रेष्ठ है, जो इसका आनंद ले रहे हैं, उन लोगों के लिए मुस्किल है, जो इनका विसलीशन कर रहे हैं, सुखी होने से ज़्यादा खर्च नहीं होता, लेकिन हम जितने सुखी हैं, यह लोगों को दिखाने में बहुत खर्च होता है, शरीर से कोई सुन्दरता नहीं है, सुन्दर होते हैं वेक्ति के कर्म, उसके विधाय, उसकी वानी, उसके वैवार, उसके संसकार और उसका चरित्र, जिसके जीवन में ये सब है, वही इंसान दुनिया का सबसे सुन्दर सक्स है, धोखा और चल, कोई इंसान माफ चरूर कर सकता है, लेकिन भूल नहीं सकता, एक बार एक महात्मा अपने आस्रम में एक छोटे पालतो कुत्ते के साथ टहल रहे थे, तब ही अचाना कि एक यूबक उनके आस्रम में आया, और उनके पैरों में जुग गया, और कहने लगा, महात्मन, मैं अपनी जिंदगी से बड़ा प्रेशान हूँ, मैं परते दिन परिस्रम करता हूँ, अज तक मुझे सफलता नहीं मिली, पता नहीं इस्वर ने मेरे भाग्यी में क्या लिखा है, जो इतना पढ़ा लिखा होने के बावजूद भी मैं नाकाम्याब हूँ, यूबक के परिसानी को महात्मा जी तुरंत समझ गए, उन्होंने यूबक से कहा, थोड़ा मेरे इस कहीं दूर तक सेर करा दो, इसके बाद मैं तुमारे परिसनों का उत्तर दूँगा, उनकी इस बात पर यूबक को थोड़ा अजीब लगा, लेकिन दोबारा उसने कोई परिसन नहीं किया, और कुट्टे को धड़ाते हुए आगे निकल बढ़ा, बहुत देर तक कुट्टे को सेर कराने के बाद जब यूबक आसरम में पहुँचा, तो उन्होंने देखा कि यूबक के चेहरे पर अभी भी तेज है, लेकिन वह छोटा सा कुट्टा थकान से जोर जोर से हाफ रहा था, इस पर महात्मा ने पूछा, मेरा कुट्टा इतना कैसे थक गया, तुम तो मिलने वाले सारे जानवरों के आगे पीछे दोड रहा था, इसलिए एक जैसी दूरी तै करने के वाबजूद भी ये इतना धग गया, जब महात्मा ने कहा, तुमारे परशनों का उत्तर भी तो यही है, तुमारा लक्ष तुमारे अगल बगल है, वो तुम से कहीं दूर थ थोड़ी है, परंतु तुम अपने लक्ष का पीछा छोड़ करके अन्य लोगों के आगे पीछे दोड़ते रहते हो, और इस तरह तुम जस चीज को पाना चाते हो, उससे दूर चले जाते हो, यूबक उत्तर से संतोष्ठ हो गया, और अपनी गल्ती को सुधारने में लग हम भी इस कहानी के कुट्टे के समान दूसरों को फॉलो करने में लग जाते हैं, अगर आप कमित्र डॉक्टर है, तो आप भी वही बनना चाते हैं, भले ही उसमें आपकी कोई रूची हो या ना हो, ऐसा करके हम अपना परतिवा को खो बैटते हैं, और जिंदगी भर संगर करते हैं, हमें सफलता नहीं मिलते हैं, इसलिए कभी दूसरों को फॉलो मत कीजिए, अपना लक्षी खुद बनाएगे, और उसके पीछे पूरे लगन से लग जाएगे, दोस्तों इस वीडियो में बस इतना हैं, मिलते हैं आगली वीडियो में, अपना ख्याल रखेगा